गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट, बात करते हैं Class-12th Chemistry के चैप्टर नंबर थ्री यानी कि जो कि हमारा Electrochemistry के लेक्चर नंबर बारह की, जिसमें स्टूडेंट हम बात करेंगे batteries की। इस लेक्चर में स्टूडेंट हम बैटरी के अलग-अलग प्रकारों को भी जानेंगे। तो बात करते हैं स्टूडेंट पहले बैटरी। तो बैटरी क्या होती है? तो स्टूडेंट कोई भी जो बैटरी होती है उसे जो है हम सेल कह सकते हैं। सेलों का जो समूह होता है, सेलों के संयोजन से जो है हमें क्या प्राप्त होती है? बैटरी। सेलों के जो है एक या एक से अधिक सेलों को जोड़ने पर जो हमें बैटरी प्राप्त होती है। अर्थात कोई भी बैटरी या सेल जिसे हम क्या है विद्युत के स्रोत के रूप में प्रयोग में लाते हैं उसे जो है बैटरी कहा जाता है। अर्थात ये इनको हम मान सकते हैं जो बैटरी होते हैं वह electrochemical cell होते हैं एक प्रकार से, या फिर हम कह सकते हैं कि मूलतः क्या है, साधारणतः ये एक galvanic cell है जो कि क्या है रेडॉक्स अभिक्रिया को प्रदर्शित करते हैं और रेडॉक्स अभिक्रिया के फलस्वरूप ही जो है रासायनिक ऊर्जा को क्या है विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि जो बैटरी शब्द का प्रयोग किया जाता है वह जो है विद्युत धारा उत्पन्न करने के लिए, यानी कि करंट जनरेट करने के लिए या फिर विद्युत धारा के स्रोत को जनरेट करने के लिए जो है प्रयोग में लाने वाली युक्ति या फिर यंत्र के लिए किया जाता है। और यंत्र को किस प्रकार से संयोजित होता है, वह जो है दो या दो से अधिक वोल्टीय या फिर गैल्वेनिक या फिर विद्युत रासायनिक सेलों के समूह से जो है यानी कि संयोजित होता है। अर्थात जो विद्युत रासायनिक सेल होते हैं वही जो है बैटरी होती है। बहुत से जब विद्युत रासायनिक सेलों का संयोजन होता है तो उन्हें जो है बैटरी कहा जाता है। और जिनका की प्रयोग क्यों किया जाता है, विद्युत धारा उत्पन्न करने के लिए किया जाता है। जबकि क्या करते हैं हम श्रेणी क्रम में जो है दो या दो से अधिक विद्युत रासायनिक सेलों को जोड़ते हैं तो हमें जो है बैटरी या फिर व्यावसायिक सेल प्राप्त होते हैं। अर्थात एक या एक से अधिक सेलों के संयोजन को बैटरी कहा जाता है, जिसमें कि क्या है रेडॉक्स अभिक्रिया के फलस्वरूप जो है रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर स्टूडेंट हम बात करते हैं बैटरी के प्रकारों की, यानी कि टाइप्स ऑफ बैटरी। तो हमारे पास जो है यहाँ पर दो टाइप की होती है बैटरी। पहली जो होती है प्राथमिक बैटरी और जो दूसरी होती है उसे बोला जाता है संचायक बैटरी। अर्थात बैटरी के हमारे पास जो यहाँ पर दो प्रकार है, पहला है प्राथमिक बैटरी यानी कि प्राइमरी बैटरी और दूसरी है सेकेंडरी बैटरी यानी कि द्वितीयक बैटरी या फिर उसी को जो है संचायक बैटरी कहा जाता है। तो पहले स्टूडेंट हम यहाँ पर बात करते हैं प्राथमिक बैटरी यानी कि प्राइमरी बैटरी की।
तो स्टूडेंट प्राथमिक बैटरी ऐसे सेल होते हैं जिन्हें जो है एक बार प्रयोग करने के बाद जो है दोबारा प्रयोग में हम नहीं ला सकते हैं, यानी कि एक बारी जो है इनका यूज करने के बाद इनको दोबारा यूज में नहीं लाया जा सकता है। अर्थात वे सेल जिनमें कि क्या है, जो रेडॉक्स रिएक्शन होती है वह केवल एक बार होती है, अर्थात इन्हें जो है दोबारा हम रिचार्ज नहीं कर सकते हैं, यानी कि इनको पुनः आवेशित नहीं किया जा सकता है। उन्हें क्या बोला जाता है, प्राथमिक सेल कहा जाता है। अर्थात हम कह सकते हैं कि बाह्य विद्युत ऊर्जा का प्रयोग करने पर भी जो है इलेक्ट्रोड अभिक्रिया क्या है, रिवर्स नहीं होती है यहाँ पर, यानी कि यहाँ पर जो है रिवर्स रिएक्शन नहीं होती है। एक बारी अगर हमने इस सेल का यूज कर लिया तो दोबारा हम इसको यूज में नहीं ला सकते हैं। यहाँ पर प्राथमिक बैटरी के कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं। पहला यहाँ पर है शुष्क सेल यानी कि dry cell, दूसरा हो गया mercury cell, तीसरा हो गया डेनियल सेल। तो ये क्या होते हैं, ये जो है वे सेल हैं जिनमें क्या है रेडॉक्स अभिक्रिया केवल एक बार होती है, अर्थात इन्हें जो है दोबारा से आवेशित नहीं किया जा सकता है। तो ये सभी जो यहाँ पर प्राथमिक सेल के उदाहरण हैं। नेक्स्ट स्टूडेंट हम यहाँ पर बात करते हैं बैटरी के दूसरे प्रकार की, जो कि हमारा है द्वितीयक सेल या फिर द्वितीयक बैटरी, या फिर इसको इंग्लिश में सेकेंडरी बैटरी कहा जाता है, या फिर इसको क्या बोला जाता है, संचायक बैटरी यानी कि स्टोरेज बैटरी। तो नेक्स्ट इसकी बात करते हैं कि द्वितीयक सेल या फिर संचायक बैटरी क्या होती है। ऐसे सेल जिन्हें उपयोग करने के बाद जो है पुनः उपयोग में लाया जा सकता है, उन्हें क्या बोला जाता है, द्वितीयक सेल या फिर बैटरियां कहा जाता है। अर्थात ऐसे सेल जिन्हें उपयोग करने के बाद जो है चार्ज करके जो है पुनः उपयोग में लाया जा सकता है, यानी कि विद्युत धारा के उपयोग से जो है इन्हें दोबारा से चार्ज किया जाता है। एक बारी जब इनका चार्ज खत्म हो जाता है, एक बारी उपयोग में लाने के बाद जब इनका चार्ज खत्म हो जाता है तो हम क्या करते हैं, विद्युत धारा के प्रयोग से जो है इनको पुनः आवेशित करते हैं, और पुनः आवेशित करके क्या है, बार बार इनको उपयोग में लाया जा सकता है, जिससे कि इन्हें क्या कहा जाता है, द्वितीयक सेल या फिर बैटरियां कहते हैं। और इसी बार बार चार्ज करने के कारण जो है, यानी कि आवेश के पुनः संचय होने के कारण, यानी कि आवेश को जो है दोबारा से रिस्टोर करने के कारण जो है इन्हें क्या कहा जाता है, संचायक बैटरी यानी कि accumulators या फिर storage cell भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इनको हम बार बार चार्ज कर सकते हैं और यूज में बार बार ला सकते हैं, इसीलिए जो है इन्हें क्या बोला जाता है, संचायक बैटरी कहा जाता है। एग्जाम्पल यहाँ पर दिए गए हैं स्टूडेंट, सीसा संचायक बैटरी या फिर लेड संचायक बैटरी, दूसरा यहाँ पर है कैडमियम निकल बैटरी आदि। नेक्स्ट स्टूडेंट यहाँ पर बात करते हैं हम शुष्क सेल की, यानी कि जो कि हमारा प्राथमिक सेल का, primary cell का उदाहरण था, जो प्राथमिक बैटरी का उदाहरण था, उसकी पहले उदाहरण की बात करते हैं, जो कि हमारा क्या है यहाँ पर dry cell यानी कि शुष्क सेल।
तो स्टूडेंट जो शुष्क सेल होते हैं एक प्रकार के प्राथमिक व्यावसायिक बैटरी होते हैं, जिसमें कि क्या है, सभी वैद्युत अपघट्यों को जो है पेस्ट या फिर पाउडर की फॉर्म में प्रयोग किया जाता है। और इसी पेस्ट या फिर पाउडर की फॉर्म में प्रयोग करने के कारण जो है इसको क्या बोला जाता है, dry cell यानी कि शुष्क सेल। क्या होता है इसमें, जो सभी वैद्युत अपघट्य इसमें यूज किए जाते हैं वे क्या होते हैं, या फिर पेस्ट की फॉर्म में इनको प्रयोग किया जाता है या फिर पाउडर की फॉर्म में जो है इनकी पैकिंग यहाँ पर बैटरी में की जाती है। इसीलिए जो है इन सेलों को शुष्क सेल या फिर dry cell कहा जाता है। और इसका आविष्कार जो है लेक्लांसे ने किया था। किसने किया था? लेक्लांसे नामक वैज्ञानिक ने किया था। और इन्हीं के नाम पर जो है शुष्क सेलों को लेक्लांसे सेल भी कहा जाता है। नेक्स्ट स्टूडेंट यहाँ पर बात करते हैं हम शुष्क सेल या फिर dry cell या फिर लेक्लांसे सेल की संरचना की। किस प्रकार से जो है इसमें कैथोड होता है, किस प्रकार से जो है एनोड होता है, कौन से वैद्युत अपघट्य का यूज किया जाता है। तो यह क्या होते हैं, इसकी संरचना की बात करते हैं स्टूडेंट इसमें कि जो प्राथमिक बैटरी का जो हमने एग्जाम्पल लिया है, कौन सा लिया है, जो कि हमारा है शुष्क सेल, उसमें जो है इसकी संरचना किस प्रकार से होती है। तो स्टूडेंट जो शुष्क सेल होते हैं, जो लेक्लांसे सेल होते हैं, वे एक प्रकार के प्राथमिक व्यावसायिक सेल होते हैं, जिसमें कि क्या होता है, जिसमें जेड एन का जो है एक बर्तन होता है, जिंक का एक पात्र होता है, जो कि क्या है, एनोड की भांति यहाँ पर कार्य करता है। किसकी भांति? जो जिंक का पात्र होता है, जिंक का बर्तन होता है, वह एनोड की भांति कार्य करता है। और इस पात्र के अंदर विद्युत रोधी यानी कि विद्युत रोधी अचालक यानी कि इंसुलेटर मोटे कागज का एक कोटेड स्तर लगा होता है, यानी कि इसके अंदर जो है, इस पात्र के अंदर क्या होता है, विद्युत रोधी कागज जो है फिट किया होता है। और इस पात्र में जो है मैंगनीज डाइऑक्साइड यानी कि M N O two, M N O two तथा चारकोल से घिरे हुए ग्रेफाइट की छड़ या फिर कार्बन की छड़ को जो है रखा जाता है। और इस कार्बन की छड़ को जो है इस प्रकार से इस पात्र में रखा जाता है कि यह क्या है, यह पात्र के निचले स्तर यानी कि निचले जो तल है उसको टच ना करे, जो निचला तल है इस पात्र का उसको जो है यह कार्बन की छड़ जो है स्पर्श ना करे। इस प्रकार से जो है इस कार्बन की छड़ की यहाँ पर पैकिंग की जाती है। और जो यह कार्बन की छड़ या फिर ग्रेफाइट की जो छड़ होती है वह क्या है, वह कैथोड का कार्य करती है।
तो यहाँ पर एनोड का कार्य जो है जिंक का पात्र कर रहा है और जो कैथोड का कार्य कर रहा है वह कौन कर रहा है, कार्बन की छड़ या फिर ग्रेफाइट की छड़ यहाँ पर कैथोड का कार्य करती है। और जिंक एनोड यानी कि जिंक एनोड और ग्रेफाइट या फिर कार्बन की छड़ कैथोड के मध्य में जो है, जो भी यहाँ पर रिक्त स्थान होता है इन दोनों के मध्य में, उसमें क्या है, अमोनियम क्लोराइड यानी कि NH4Cl और जिंक क्लोराइड ZnCl2 का घोल हम यहाँ पर भर देते हैं, जो कि क्या है यहाँ पर वैद्युत अपघट्य की भांति यहाँ पर कार्य करते हैं। कौन कौन करते हैं वैद्युत अपघट्य की भांति कार्य? NH4Cl और ZnCl2 का घोल। तो स्टूडेंट यहाँ पर जो कार्बन की छड़ जो कि क्या है कैथोड का कार्य यहाँ पर कर रही है, उसके जो फिट की रहती है यहाँ पर जिंक के पात्र में, जिंक के बर्तन में जो कि कैथोड की कैथोड फिट किया होता है, उसके ऊपरी सतह जो की होती है पीतल की टोपी उस पर लगी होती है, पीतल की कैप लगी होती है, जिसे कि क्या बोला जाता है, ये येलो कलर में जो दिख रहा है इसे पिच बोला जाता है। जो पीतल की कैप लगी होती है उसे पिच यहाँ पर बोला जाता है। तो स्टूडेंट यहाँ पर शुष्क सेल की संरचना को एक बारी हम दोबारा से समझते हैं कि शुष्क सेल में क्या होता है। शुष्क सेल में जो है हमारे पास एक जिंक यानी कि जस्ते का बर्तन होता है, जिसके बीचों बीच क्या होता है, कार्बन की एक छड़ लगी होती है यानी कि या फिर ग्रेफाइट की एक छड़ लगी होती है, और इसके ऊपर क्या होती है, पीतल की एक कैप लगी होती है, जिसे क्या बोला जाता है, पिच कहा जाता है। और जो ये कार्बन छड़ होती है यह क्या करती है, कैथोड का कार्य करती है। कैथोड का कार्य करने का मतलब ये जो है धनात्मक होता है। और जिंक एनोड, जिंक जो होता है वह किसका कार्य करता है, एनोड का कार्य करता है, जो कि क्या है, ऋणात्मक होता है। और कार्बन की छड़ के चारों ओर, इस कार्बन की छड़ के चारों ओर जो है हम क्या करते हैं, MnO2 का चूर्ण भर देते हैं। और जो कैथोड होता है कार्बन छड़ होता है, और जो एनोड होता है जिंक पात्र। तो कैथोड और एनोड के बीच में क्या है, NH4Cl का यहाँ पर और जिंक क्लोराइड का पेस्ट भर देते हैं। और जो ये पीतल की टोपी युक्त कार्बन यानी कि जो ग्रेफाइट की छड़ होती है, इसको पात्र में इस प्रकार से रखा जाता है कि वह क्या है, इस नीचे वाले सरफेस को टच ना करे। और प्रयोग करते समय जो है क्या होता है, जिंक का हम यूज करते हैं, जिससे कि वहां पर होल क्रिएट हो जाते हैं यानी कि छिद्र बन जाते हैं, जिससे कि क्या है, जो कार्बन की छड़ है जो कि कैथोड है वह धन ध्रुव का तथा अर्थात जो हमारा कैथोड है, जो कि कार्बन की छड़ है, वह क्या है, धन ध्रुव का, तथा जो जस्ते का बर्तन होता है, जिंक का जो पात्र होता है, वह ऋण ऋण ध्रुव का कार्य करता है, यानी कि एनोड का यहाँ पर कार्य करता है। और इन दोनों इलेक्ट्रोडों को जो है अलग करने के लिए यहाँ पर क्या होती है, पॉलीथीन की पतली परत जो है यहाँ पर लगी होती है। इस प्रकार से स्टूडेंट यहाँ पर जो है शुष्क सेल की संरचना होती है। आप जो है यहाँ पर इस पेज की सहायता से जो है नोट्स बना लेंगे जो कि यहाँ पर लिखा गया है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं स्टूडेंट शुष्क सेल के दौरान होने वाली सेल अभिक्रियाओं की। सेल रिएक्शन में स्टूडेंट हम यहाँ पर जो है पहले एनोड पर होने वाली अभिक्रिया की बात करेंगे, जो कि हमारा एनोड क्या था यहाँ पर, जिंक। और दूसरी यहाँ पर बात करेंगे हम कैथोड पर होने वाली अभिक्रिया, जो कि हमारा यहाँ पर कैथोड का कार्य कौन कर रहा था, जो कि था कार्बन की छड़। तो पहले हम यहाँ पर स्टूडेंट एनोड पर रिएक्शन को देखते हैं। एनोड पर क्या होगा, जो जिंक सॉलिड है, एनोड पर क्या होता है, ऑक्सीकरण अभिक्रिया होती है। तो यानी कि जिंक सॉलिड जो है दो इलेक्ट्रॉनों का त्याग करके जो है जेड एन टू पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएगा और दो इलेक्ट्रॉन यहां से ये त्याग देगा। नेक्स्ट यहां पर जो है कैथोड पर होने वाली सेल रिएक्शन, तो क्या होगी, यहां पर जो है कैथोड के चारों ओर, जो कि हमारा कैथोड का कार्य कौन कर रहा था, कार्बन की छड़ कर रही थी, उसके चारों हमने चारों ओर जो है हमने किसका लेप लगाया था, एम एन ओ टू का। तो जो हमारा यहाँ पर कैथोड होता है शुष्क सेल में, वह क्या होता है, एम एन ओ टू के चूर्ण से पेस्ट किया हुआ होता है। क्या होता है, जो कार्बन की छड़ होती है उस पर जो है एम एन ओ टू का पेस्ट किया होता है। तो यहाँ पर जो कैथोड पर रिएक्शन होगी स्टूडेंट, उसको जो है हम M N O two, M N O two plus N H four positive, N H four positive कहां से आया स्टूडेंट, जो कैथोड के चारों ओर हमने क्या भरा था, एन एच फोर सी एल और जेड एन सी एल टू का पेस्ट भरा था, तो वहीं से जो है ये एन एच फोर पॉजिटिव आयन आया। तो M N O two plus N H four positive plus यहां पर क्या होगा, दो इलेक्ट्रॉनों का त्याग होगा, सॉरी दो इलेक्ट्रॉन यहां पर क्या होगा, कैथोड पर ग्रहण किए जाएंगे। कौन से इलेक्ट्रॉन, जो कि क्या है एनोड पर जो है त्यागे गए हैं, जो ये दो इलेक्ट्रॉन एनोड ने त्याग किए हैं, जो जिंक इलेक्ट्रोड ने त्याग दिए हैं, उन इलेक्ट्रॉनों को जो है, उन इलेक्ट्रॉनों को जो है यहाँ पर कैथोड क्या है ग्रहण कर लेगा। तो यहाँ पर जो त्यागे गए इलेक्ट्रॉनों की संख्या थी वह दो थी, तो यहाँ पर कैथोड कितने इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा, दो इलेक्ट्रॉन। और यहाँ पर हमें प्राप्त होगा एम एन टू O three plus N H three, और एन एच थ्री क्या होती है, ammonia gas plus H two O, जो कि क्या है हमारी रिडक्शन रिएक्शन। तो M N O two plus N H four positive plus दो इलेक्ट्रॉन जब इसमें जुड़े, दो इलेक्ट्रॉन इसने जब एक्सेप्ट किए, स्वीकार किए, ग्रहण किए, तो यहाँ पर हमें जो है M N two O three plus N H three जो कि ammonia gas plus H two O यहाँ पर हमें प्राप्त होता है। नेक्स्ट स्टूडेंट, यहाँ पर जब हमें कैथोड पर होने वाली रिएक्शन पता चल जाती है तो हम इस रिएक्शन को क्या है संतुलित करते हैं, यानी कि बैलेंस करते हैं। इस रिएक्शन में उपस्थित सभी परमाणुओं को जो है समान संख्या में लिखते हैं। तो यहाँ पर जो है टू की मल्टीप्लाई हो जाएगी, ये एन भी क्या हो जाएगा टू हो जाएगा, और यहाँ से एम एन टू हो गया, और ये भी यहाँ पर जो है टू एन एच थ्री हो जाएगा। यहाँ पर जो है ये इक्वेशन बैलेंस हो गई है। इसके बाद जब हमें स्टूडेंट एनोड पर अभिक्रिया प्राप्त हो जाती है, कैथोड पर भी रिएक्शन प्राप्त हो जाती है, इसके बाद हम इसके लिए जो है नेट रिएक्शन लिखते हैं, यानी कि कंप्लीट सेल रिएक्शन लिखते हैं। तो कंप्लीट सेल रिएक्शन में क्या है, जो एनोड पर होने वाली रिएक्शन है और जो कैथोड पर होने वाली रिएक्शन है, इन दोनों रिएक्शन को ऐड कर देते हैं। तो ऐड करेंगे तो हमें क्या-क्या प्राप्त होगा, पहले तो यहाँ से जो है क्या है, ये दो इलेक्ट्रॉन से दो इलेक्ट्रॉन कैंसिल हो जाएंगे। उसके बाद स्टूडेंट हमें यहाँ पर प्राप्त होता है Z N solid plus two M N, two M N O two plus two N H four positive gives Z N two positive plus M N two O three, यानी कि manganese trioxide plus two N H three, जो कि क्या है यहाँ पर गैस है, प्लस एच टू ओ। तो इस प्रकार से जो हमें स्टूडेंट यहाँ पर जो नेट सेल रिएक्शन प्राप्त हुई वह क्या हुई, वह हुई नेट जो रिएक्शन हुई cell reaction, total cell reaction जो हमें प्राप्त हुई यहाँ पर वो हुई हमें Z N solid plus two M N O two plus two N H four positive gives Z N two positive plus M N two O three plus two N H three, जो कि क्या है यहाँ पर अमोनिया गैस है, और प्लस एच टू ओ जो है यहाँ पर प्राप्त होता है।
और स्टूडेंट जो शुष्क सेल का विद्युत वाहक बल का मान होता है, यानी कि ई सेल का जो मान होता है, जो शुष्क सेल का विभव होता है, वह होता है 1.5 वोल्ट। यानी कि जो शुष्क सेल का विद्युत वाहक बल E M F, E M F का मान होता है 1.5 वोल्ट होता है। नेक्स्ट यहाँ पर स्टूडेंट हम बात करते हैं उपयोग, शुष्क सेल के उपयोग की, कि कहाँ पर जो है शुष्क सेलों का उपयोग किया जाता है। तो जो शुष्क सेलों का उपयोग किया जाता है स्टूडेंट, घड़ी हो गया, कैलकुलेटर हो गया, टॉर्च हो गई, या फिर रेडियो हो गया आदि उपकरणों में जो है शुष्क सेलों का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट स्टूडेंट हमारे पास जो दूसरा प्रकार है प्राथमिक सेल का, वह है mercury cell. तो स्टूडेंट बात करते हैं mercury cell की। तो स्टूडेंट जो mercury cell होते हैं वे एक प्रकार के प्राथमिक सेल हैं, जिनका कि क्या है, जिनका उपयोग हम छोटे यंत्रों यानी कि जैसे कि क्या है, कलाई घड़ी हो गया, रिस्ट वॉच हो गया, श्रवण यंत्र हो गए, कैमरे हो गए, खिले-, खिलौने हो गए आदि में जो है इन सेलों का हम उपयोग करते हैं। नेक्स्ट स्टूडेंट यहाँ पर बात करते हैं mercury cell के स्ट्रक्चर की। तो स्टूडेंट जो mercury cell का स्ट्रक्चर होता है उसमें क्या होता है, जो एनोड होता है, एनोड का जो कार्य करता है वह करता है जेड एन एच जी, जिसको कि क्या बोलते हैं, जिंक मरकरी, यानी कि अमलगम का प्रयोग जो है यहाँ पर एनोड की भांति किया जाता है, जिसको कि क्या अमलगम क्या होता है, Z N H G, zinc mercury जिसको बोला जाता है। जेड एन एच जी का प्रयोग जो है यहाँ पर एनोड के रूप में तथा मरकरी ऑक्साइड, मरकरी ऑक्साइड क्या होता है, एच जी ओ, तो मरकरी ऑक्साइड जिसमें कि क्या होता है, कार्बन का लेप लगा होता है, कार्बन का पेस्ट यहाँ पर इसके चारों ओर मरकरी ऑक्साइड के चारों ओर लगा होता है, जो कि क्या है, एच जी ओ कैथोड की भांति यहाँ पर कार्य करता है। यानी कि जो कि हमारा पॉजिटिव होता है, धनात्मक होता है, वह एच जी ओ होता है, और जो एनोड होता है, एनोड की भांति यहाँ पर जिंक अमलगम कार्य करता है। और जो वैद्युत अपघट्य होता है student, K O H, K O H plus Z N O का जो घोल होता है वह यहाँ पर क्या होता है, वैद्युत अपघट्य की भांति यहाँ पर कार्य करता है। तो एनोड की भांति कौन कार्य कर रहे हैं यहाँ पर, जिंक मरकरी होता है, और जो कैथोड है वह क्या होता है, मरकरी ऑक्साइड होता है, या फिर हम कह सकते हैं कि मरकरी ऑक्साइड एवं कार्बन जो है यहाँ पर कैथोड का कार्य करता है। और जो वैद्युत अपघट्य के रूप में यहाँ पर प्रयोग में लाया जाता है mercury cell में, वह जो है के ओ एच, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और जिंक ऑक्साइड का विलयन यहाँ पर यूज में लाया जाता है। सॉरी, विलयन नहीं होता है, इन दोनों का यहाँ पर पेस्ट का उपयोग होता है। के ओ एच प्लस जेड एन ओ का पेस्ट जो है यहाँ पर वैद्युत अपघट्य की भांति उपयोग में लाया जाता है। नेक्स्ट स्टूडेंट यहाँ पर बात करते हैं हम सेल अभिक्रियाओं की। mercury cell में यानी कि मरकरी सेल में होने वाली कैथोडिक और एनोडिक अभिक्रियाओं की बात करते हैं और उसके बाद जो है हम इस mercury cell के लिए जो है कंप्लीट सेल रिएक्शन लिखेंगे। तो पहले स्टूडेंट हम यहाँ पर बात करते हैं एनोड पर होने वाली रिएक्शन की। तो एनोड पर क्या होता है? ऑक्सीकरण होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो एनोड होता है हमारा ऋणात्मक होता है। तो ऑक्सीकरण होगा तो यहाँ पर एनोड क्या था हमारा? जिंक अमलगम, यानी कि जेड एन एच जी। तो जिंक अमलगम क्या करता है? ओ एच माइनस से रिएक्शन करके, ओ एच माइनस कहाँ से आएगा? जो हमारा वैद्युत अपघट्य यहाँ पर हम जो कि यूज कर रहे हैं वो क्या था? के ओ एच और जेड एन ओ का पेस्ट था। तो यहाँ पर जो ये पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है या क्या अपने आयनों में वियोजित हो जाएगा तो के प्लस और ओ एच नेगेटिव दे देगा। तो यहाँ पर एनोड पर कौन सा चार्ज होगा? नेगेटिव होगा। तो हम यहाँ पर जो है जो एनोड की अभिक्रिया कराएंगे, जो हमारा एनोड का कार्य कौन कर रहा है यहाँ पर? जिंक अमलगम। तो जिंक अमल की अमलगम की अभिक्रिया जो होगी स्टूडेंट वह ओ एच नेगेटिव से होगी, जिससे कि हमें क्या प्राप्त होगा? Z N O plus H two O plus दो इलेक्ट्रॉनों का यहाँ पर त्याग हो जाता है, जिसके फलस्वरूप क्या होती है यहाँ पर? यहाँ पर ऑक्सीकरण अभिक्रिया होती है। इसी प्रकार से स्टूडेंट हम यहाँ पर जो है कैथोड पर होने वाली अभिक्रिया लिखते हैं। तो कैथोड का कार्य कौन कर रहा था यहाँ पर? मरकरी ऑक्साइड, जो कि क्या है हमारा मरकरी ऑक्साइड क्या है यहाँ? H G O. H G O जो है एच टू ओ से रिएक्शन करके और यहाँ से जो एनोड द्वारा दो इलेक्ट्रॉन त्यागे गए हैं उन दो इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करके क्या देता है हमें? H G liquid, H G liquid plus two O H negative. तो स्टूडेंट यहाँ पर कैथोड पर जो होने वाली अभिक्रिया है H G O plus H two O जो है इसने क्या कर लिया, एच जी ओ ने जो है जो कि कैथोड है हमारा, इसने दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके जो है हमें एच जी लिक्विड और दो आयन ओ एच नेगेटिव के दे दिए हैं। जब यहाँ पर हम जो है इसकी नेट रिएक्शन लिखने जाते हैं, यानी कि टोटल कंप्लीट रिएक्शन इसके लिए लिखते हैं, इस सेल के लिए जो सेल अभिक्रिया होगी, कंप्लीट सेल अभिक्रिया होगी, वह होगी यहाँ से क्या होगा, इक्वेशन नंबर जो एनोड पर हो रही है और जो इक्वेशन कैथोड पर हो रही है, जो रिएक्शन जो है एनोड पर हो रही है और जो रिएक्शन कैथोड पर हो रही है, इन दोनों रिएक्शन को हम जोड़ देते हैं। तो यहाँ से क्या होगा, दो इलेक्ट्रॉन से दो इलेक्ट्रॉन कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो हमें जो प्राप्त होगा वह होता है, और यहाँ पर जो है ये दो ओ एच से दो ओ एच नेगेटिव भी कैंसिल हो जाएंगे, तो हमें क्या प्राप्त होगा यहाँ पर, Z N H G plus H G O gives Z N O plus H G और किसमें, लिक्विड में। और यहाँ से जो है ये एच टू ओ से एच टू ओ भी कैंसल आउट हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो हमें नेट रिएक्शन प्राप्त होती है स्टूडेंट, वह होती है हमारी, जब हम क्या करते हैं, कैथोड और एनोड पर होने वाली अभिक्रियाओं को जोड़ते हैं तो जो हमें नेट रिएक्शन प्राप्त होती है वह होती है Z N H G plus H G O solid gives Z N O solid plus H G liquid, H G liquid. H G liquid क्यों आ रहा है? क्योंकि आपको पता होगा, आपने पढ़ा होगा, जो पारा होता है वह क्या होता है, सामान्य ताप पर द्रवित अवस्था में होता है। सिर्फ और सिर्फ जो है मरकरी एक ऐसी धातु है जो कि कमरे के ताप पर क्या होती है, द्रव अवस्था में होती है, इसलिए जो है एच जी लिक्विड यहाँ पर लिखा गया है। और नेक्स्ट स्टूडेंट यहाँ पर जो है mercury cell का जो विभव होता है, mercury cell का जो विभव होता है वह होता है, यानी कि जो ई एम एफ या फिर ई सेल का मान होता है वह होता है mercury cell के लिए 1.35 वोल्ट होता है। इस प्रकार से स्टूडेंट यहाँ पर हमारा आज का टॉपिक जो कि क्या था, mercury cell हो गया, शुष्क सेल हो गया और बैटरी के प्रकार देखे थे हमने, तो ये कंप्लीट होता है। नेक्स्ट यहाँ पर मैंने आपके लिए जो है नोट्स बनाने के लिए कुछ स्लाइड ऐड कर रखी हैं, जिसकी मदद से आप नोट्स बना सकते हैं, अपनी कॉपी में सेल्फ नोट्स तैयार कर सकते हैं, जो कि क्या है, जहाँ से मैंने आपको शुरुआत से समझाना शुरू किया है। यहाँ पर पहला पेज उसका है, यहाँ पर जो दूसरा पेज ये दिखाया गया है ये क्या है, यह जो है शुष्क सेल का जो है प्रॉपर नॉमिनेशन के साथ जो है यहाँ पर डायग्राम दिखाया गया है, जो कि आपको जो है अपनी फेयर कॉपी में बनाना है। नेक्स्ट यहाँ पर जो है ये अभिक्रियाएं दिखाई गई है, जो कि क्या है, एनोड पर होने वाली और कैथोड पर होने वाली अभिक्रिया है। उसके बाद टोटल सेल रिएक्शन जो है यहाँ पर दिखाई गई है, किसके लिए, mercury cell के लिए। और इस प्रकार से जो है स्टूडेंट आप अपनी फेयर कॉपी में जो है नोट्स बना लेंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आएगा। Thanks for watching. Like, share, comment and subscribe our channel for more updates. Thank you.